अगर आपको कोई छोड़ करके चला गया है तो उसके पीछे जीवन बर्बाद मत करो, बल्कि जिंदगी को दोबारा शुरू करो। क्या चिड़िया एक घोंसला टूट जाने के बाद निराश हो जाती है? क्या ताले की चाबी खो जाने के बाद में हम उसे तोड़ करके नया ताला नहीं लगाते? टायर पंचर हो जाने के बाद में पंचर निकाला जाता है, पूरी गाड़ी नहीं बदली जाती है। इसलिए किसी के जाने से आपकी जिंदगी की गाड़ी रुक जाए तो आप पक्के ड्राइवर कहाँ हुए? अपनी जिंदगी के ड्राइवर बनो, सवारी नहीं। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 31 अक्टूबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आपको बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 31 अक्टूबर 2021 को रविवार है और आज के विशेष उपाय में आप घर में जहां पैसा रखते हैं वहां जरूर करिए ये उपाय। इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा कि वो कौन सा उपाय है, क्योंकि ये आप सब जानना चाहते हैं, ये मुझे मालूम है। संवत 2078 का कार्तिक कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज 10वीं तिथि है, दोपहर को दो बजकर के सत्ताईस मिनट तक। आज मघा नक्षत्र है, दोपहर को एक बजकर के पंद्रह मिनट तक। उसके बाद में अगला नक्षत्र आरंभ हो जाएगा और आज चंद्रमा सिंह राशि में ही रहेंगे। आइए अब बात करते हैं राहु काल की। दोपहर को चार बजकर के तीस मिनट से लगा करके शाम को छह बजे तक राहु काल रहेगा। और राहु काल के बारे में ऐसी मान्यता है कि कोई भी नया कार्य, नया शुभ कार्य आरंभ नहीं किया जाता है। और हमने विशेष रूप से दो एपिसोड बना करके आपको दिए, इसी चैनल पर उपलब्ध है कि राहु काल में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए और राहु काल की कैलकुलेशन का आधार क्या है, वो आप आराम से देख सकते हैं। अब बारी है शुभ चौगड़े मुहूर्त की। आज प्रातः नौ बजकर के पचास मिनट से लगा करके बारह बजकर के पचास मिनट तक और वापस दोपहर को दो बजकर के बीस मिनट से लगा करके दोपहर को तीन बजकर के पचास मिनट तक शुभ चौगड़िया मुहूर्त रहेगा। इसमें आप सारे शुभ कार्य, नए शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आइए अब बात करते हैं यात्रा मुहूर्त की। आज पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा में यात्रा करना शुभ है। वहीं पश्चिम दिशा, नैऋत्य दिशा साउथ वेस्ट और ईशान नॉर्थ ईस्ट में दिशा शूल लगा रहेगा। ऐसी स्थिति में इन दिशाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यक होने पर फिर जाना ही पड़ेगा तो फिर घी खा करके या घी सूंघ करके यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। ये दिशा शूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, संख्या पास योग, सस महापुरुष योग, सुनफा योग, सम योग, वेशी योग, शंख योग, महाभाग्य योग, नीचभंग राजयोग, विमल योग, इन सभी का साथ मिलेगा। जितने ज़्यादा शुभ योग, जितने ज़्यादा राजयोग, जितने ज़्यादा महायोग, उतना ही आपकी बलवान कुंडली और उतनी ही शानदार सुख सुविधाओं से भरी पूरी आपकी लाइफस्टाइल। क्योंकि जन्म कुंडली का जो आत्मा होती है वो योगों में बसती है और जब योग अच्छे हैं तो जब भी उन योगों से संबंधित ग्रहों की दशा आएगी आपका जीवन बहुत शानदार होगा, या ये बोल सकते हैं आम भाषा में कि लाइफ का गोल्डन टाइम पीरियड स्टार्ट हो गया। लेकिन उसके लिए आपके पास में राजयोग की कुंडली होनी चाहिए, डिटेल होनी चाहिए, और उस एक राजयोग की कुंडली में हम आपको एक साथ में तीन कुंडलियां देंगे। वैदिक jyotish की कुंडली, लाल किताब की कुंडली, अंक jyotish की कुंडली, उन सभी का विश्लेषण और उन सभी के उपाय। और फिर विशेष रूप से बनेगी राजयोग की कुंडली, उसकी कैलकुलेशन, और साथ में मिलेगी आपको लिस्ट कि आपकी कुंडली में कितने शुभ योग हैं, कितने अशुभ योग हैं, कितने मिश्रित योग हैं, ताकि आपको पता पड़े कि आपकी कुंडली में क्या-क्या आपको मिलने वाला है इस जीवन में और वो शुभ कब मिलने वाला है। तो इसके लिए जब भी जिज्ञासा हो, स्क्रीन पर नंबर दिए हुए हैं, उस पर Contact करिए। राजयोग की कुंडली के लिए आप उनको बोल सकते हैं, घर बैठे आपको राजयोग की कुंडली मिल सकती है, सिर्फ आपको डिटेल देनी पड़ेगी। आइए अब बात करते हैं कवच निर्माण की। 2 नवंबर से अर्थात धनतेरस से लगा करके 4 नवंबर की संपूर्ण रात्रि तक, दीपावली की पूरी रात हम आपके लिए कवच का निर्माण करेंगे। वैसे तो समस्या या कामना पूर्ति के लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है, जो आप स्क्रीन पर नंबर दिए हुए देख रहे हैं उस पर संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारी टीम के पंडितगण आपकी पूरी सहायता करेंगे। वैसे वर्तमान समय को देखते हुए आपको कुछ कवच के बारे में जानकारी देना चाहता हूं, जरूरी समझ रहा हूं। जैसे विवाह बाधा निवारण के लिए शिव गौरी कवच। बहुत बार या कई बार अधिक उम्र होने के बावजूद भी विवाह नहीं होने से मेंटली स्ट्रेस बढ़ जाता है, प्रॉब्लम बढ़ जाती है, कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाता है, या आप सोच विचार करने लगते हैं कि मेरे पास अच्छी जॉब है, मेरे पास में स्टेटस है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है, उसके बावजूद भी मेरी शादी नहीं हो रही है, विवाह नहीं हो रहा है। ऐसे में विवाह संबंधी समस्याओं के लिए शिव गौरी कवच धारण करना शुभ रहता है। दाम्पत्य जीवन यदि सुखपूर्वक नहीं व्यतीत हो रहा है, कुछ समस्याएं, उनके लिए भी शिव गौरी कवच धारण कर सकते हैं, उससे राहत मिलेगी, इसमें कोई संशय नहीं है। अब बात करते हैं शिक्षा के लिए, एजुकेशन के लिए सरस्वती कवच। प्राय बच्चे पढ़ने में आनाकानी करते ही है, क्योंकि पढ़ने से ज़्यादा खेलकूद में, टीवी देखने में, शरारत करने में मजा आता है। तो कई बार बच्चा पढ़ाई तो दिन रात करता है, लेकिन याद कुछ नहीं रहता, या भूल जाता है, परेशान रहता है, कंफ्यूज हो जाता है। इन सभी स्थितियों में बच्चे को सरस्वती कवच धारण करवाना एक उपाय है और इससे भी बढ़ करके अष्टविनायक कवच का प्रभाव दिखाई देता है। ऐसी स्थिति में जो भी बच्चे आपको ग्रेजुएशन कर रहे हैं, कॉलेज में हैं या ये कंपटीशन का एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए तो अष्टविनायक कवच ज़्यादा सही है, ज़्यादा उपयोगी है, उपयुक्त है। विशेष कवच है कुंडलिनी शक्ति कवच। ये आंतरिक शक्तियों को जगाने के लिए होता है। जो भी भविष्य में झांकना चाहता है, jyotish के माध्यम से अपना कैरियर बनाना चाहता है, योग के द्वारा, साधना के द्वारा साधक अलौकिक शक्तियां प्राप्त कर लेते हैं। ऐसी शक्तियां जिन्हें देख करके सामान्य लोग तो उसे अवतार ही मान बैठते हैं, तो कोई उन्हें महामानव बोलता है, महापुरुष बोलता है, कोई सिद्ध व्यक्ति कह करके पूजने लगते हैं। यह शक्ति है कुंडलिनी शक्ति। कुंडलिनी जागृत होने पर सब कुछ शक्तियां अनायास ही उपलब्ध होने लगती है। तो आपको कुंडली जागरण जिसको भी करना है उसको कुंडलिनी शक्ति कवच सहायक होता है, सपोर्टिव होता है। अब बात करते हैं अष्टलक्ष्मी कवच की। आज के युग की मांग है अष्टलक्ष्मी कवच, और मंदिर से कभी घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे शास्त्रों में उपाय हमेशा लिखे हुए आपको मिलेंगे। जब लक्ष्मी को संपूर्णता से अपने जीवन में समाहित करने की बात आती है तो वहां स्वतः ही अष्टलक्ष्मी की बात आती है। अष्टलक्ष्मी की बात अर्थात धन लक्ष्मी, यश लक्ष्मी, आयु लक्ष्मी, वाहन लक्ष्मी, स्थिर लक्ष्मी, गृह लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी और भवन लक्ष्मी। यदि आप भी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयास तो बहुत करते हैं, लेकिन कुछ न कुछ कमी, कुछ न कुछ असंतुष्टि अवश्य बनी रहती है, तो आप अष्टलक्ष्मी कवच धारण करके जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बनाने का प्रयास कर सकते हैं। हमेशा याद रखिए कि बीता हुआ कल कभी बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा हमारे हाथों में होता है। इसलिए सही समय पर सही फैसला आपकी लाइफ बदल सकता है, आपके जीवन का मोड़ बदल सकता है, जहां पर आपको सफलता ही सफलता हाथ मिले। आइए अब आरंभ करते हैं आज का राशिफल 31 October 2021 के लिए, और आरंभ कर रहा हूं मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से पांचवें भाव में, फिफ्थ हाउस में, शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा विराजमान है, जो कि मिक्स रिजल्ट ही देता है। तो ऐसी स्थिति में थोड़ी सावधानी रख करके यदि आप आगे बढ़ेंगे तो मिक्स को आप स्ट्रेंथ में, पॉजिटिविटी में भी बदल सकते हैं, या आपके हाथ में। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 23 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव और 50% वीक बना देते हैं। राशि से टेंथ हाउस में शनि बहुत बलवान है, क्योंकि ये पंच महापुरुष में से एक शशियों का निर्माण करता है, ये स्थिति शुभ है। तो आने वाले समय में 20 नवंबर 2021 से बृहस्पति भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर होने वाले हैं, जो कि आने वाली 13 अप्रैल 2022 तक आपको सपोर्ट देते रहेंगे, क्योंकि राशि से इलेवेंथ हाउस में बृहस्पति बहुत कमाल करेंगे और आपकी कुंडली में तो भाग्य के अधिपति हैं, तो भाग्य और लाभ का संबंध बन जाएगा, जो कि बेहतरीन होगा। राशि से फिफ्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा आपको मेंटली ऑब्स्टिकल्स देता है, हैरेस करता है, कंफ्यूज करता है, लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टमेंट से बचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर किया हुआ इन्वेस्टमेंट, चाहे वो फ्यूचर इन्वेस्टमेंट हो, लॉटरी हो, सट्टा हो, गैम्बलिंग हो, कुछ भी आपको फायदा नहीं दे पाएगा। और ये संदर्भ मैं इंडिया के लिए नहीं, अब्रॉड के लिए भी बोल रहा हूं, जहां पर स्पेकुलेशन, जहां पर लॉटरी, जहां पर गैम्बलिंग जायज है। लेकिन राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा आपको सक्सेस नहीं देगा, उल्टा आपका पैसा ड्रेन हो जाएगा, आपका पैसा बह जाएगा, हाथ में नहीं आ पाएगा। आपके कामकाज में, आपकी कोई भी प्लानिंग में इजी सक्सेस नहीं मिलेगी, आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे, हाथ पैर बहुत मारने पड़ेंगे, तब जाकर के आपका काम होगा। और राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा जब भी होता है, ऐसी कंडीशन पैदा हो जाती है कि व्यक्ति मोह जाल में, बुरी आसक्ति में आकर के किसी न किसी से मिलने चला जाता है, वहां पर वो प्रॉब्लम का शिकार हो जाता है, अर्थात साजिश का शिकार हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने ऊपर भी कंट्रोल रखना है और ऐसे लोगों से भी मिलने से बचना है जिनको आप जानते नहीं हैं या जिनको बहुत कम जानते हैं।
फिजिकली, शारीरिक रूप से आप जॉइंट पेन के शिकार हो सकते हैं, या फिर आपको रिब्स में दर्द हो सकता है, बैक पेन आपको हो सकता है, स्टमक इंटेस्टाइन से संबंधित भी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि राशि से फिफ्थ हाउस स्टमक इंटेस्टाइन को रिप्रेजेंट करता है। यदि आप यात्रा करना चाहते हैं तो स्थितियां कोई बहुत ज़्यादा बेटर नहीं है। यदि बहुत आवश्यक है तो सोच समझ करके यात्रा करें, और जिस दिशा में जाना है यदि वहाँ दिशा शूल है तो, तो फिर आपको जहाँ तक संभव हो उसको पोस्टपोन करना ज़्यादा बेटर रहेगा, नहीं तो असुविधा के साथ में यात्रा पूरी होगी। जो भी समस्या आएंगी उनका ठंडे दिमाग से सोचेंगे तो आपको आइडिया आ जाएगा, क्योंकि प्लानिंग या उसका समाधान आपके पास पहले से मौजूद है, सिर्फ सोचने की ज़रूरत है। और यदि कोई प्लानिंग करनी है, बहुत शानदार कोई डील है, बहुत बड़ी कोई डील है, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई डील है, तो थोड़ा सा रुक करके आपको 1 तारीख की शाम के बाद में अर्थात 2 तारीख को जिस दिन धनतेरस है उस दिन बहुत शानदार आपके लिए स्थिति होगी, क्योंकि चंद्रमा चेंज हो जाएगा, राशि से सिक्स्थ हाउस में आ जाएगा, वहाँ से कंटिन्यू अगले 4 दिन आपके लिए बेहतरीन है। आज का लकी कलर है ग्रीन और आज का लकी नंबर है नंबर 9। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा तो शुभ नहीं माना जाता है। राशि से फोर्थ चंद्रमा, राशि से एट्थ चंद्रमा, राशि से ट्वेल्थ चंद्रमा ये अशुभ माने जाते हैं। और इसके बारे में आप ज़्यादातर उपाय बोलते हैं कि आखिरकार इनका उपाय क्या है, तो जो स्थिति प्रॉब्लम कर रही है वो तो चंद्रमा ही कर रही है, तो आपको चंद्रमा का ही उपाय करना चाहिए। बहुत छोटा सा मंत्र है, ओम सोम सोमाय नमः, ओम चम चंद्रमा से नमः, और या फिर महामृत्युंजय मंत्र, जो आपको इजी लगता है, जो आपको याद है वो आप कर सकते हैं। और एक और उपाय आप कर सकते हैं अपनी राशि को बलवान बनाने का, क्योंकि जो भी इंपैक्ट आएगा वो आपकी राशि पर आएगा। आखिरकार दुखी कौन होगा, परेशान कौन होगा? जो जातक है, जिसकी ये राशि है। तो वृषभ राशि वाले जो भी हैं वो अपनी राशि का मंत्र जाप करें, ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्रे नमः, ये मंत्र जाप आप कर सकते हैं। अपनी राशि को बलवान बनाएं और चंद्रमा पीड़ित करेगा तो चंद्रमा के उपाय करें, ये आप इजीली कर सकते हैं। तो राशि से फोर्थ हाउस का चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत्ति तारा का साथ आपको सपोर्ट कर रहा है और अष्टक वर्ग में 30 डॉट, ये 67% आपका बचाव करेंगे। लेकिन ये अशुभ चंद्रमा, ये ध्यान रखिएगा, ये 67% शुभ नहीं करेगा, नेगेटिविटी में से आपको थोड़ा सा बचाएगा। तो 33% ही आपको दुख होगा या अशुभता मिलेगी, नेगेटिविटी मिलेगी। और इसमें नेगेटिविटी में क्या मिलेगा? राशि से फोर्थ हाउस का चंद्रमा अपनों से ही वाद विवाद देता है, लड़ाई झगड़ा करवा देता है, अपशब्दों का इस्तेमाल हो जाता है, जो नहीं करना चाहिए, जो नहीं बोलना चाहिए, जिसका आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मिल करके आपके खिलाफ हो जाती है। आपको शांत रहना चाहिए, आप शांत नहीं रह पाते, नहीं रह सकते, क्योंकि स्थितियां है ही नहीं। तो ऐसी स्थिति में घर में कलह क्लेश, उत्तेजना, ऑब्स्टिकल्स, मेंटल हैरेसमेंट, और फिर जब दुखी हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, तो हर काम में आपको वो स्टेबिलिटी, वो कॉन्फिडेंस, वो कंसंट्रेशन नहीं मिल पाएगा। और जब नहीं मिल पाएगा तो जो आपकी एनर्जी है वो एनर्जी वेस्ट होगी। आप व्यर्थ में ही स्टाफ के साथ में वाद विवाद करेंगे या फिर लड़ाई झगड़ा करेंगे। जो रास्ते में मिल जाएगा, छोटा सा अगर मान लो डेंट भी हो गया है या डेंट भी नहीं लगा, सिर्फ आपका जस्ट पास में आकर खड़े रहे तो भी आप आग बबूला हो सकते हैं। इस चीज़ को कंट्रोल करने की जरूरत है और प्लानिंग कर सकते हैं पहले से। जब भी राशि से फोर्थ चंद्रमा आएगा, एट चंद्रमा आएगा, ट्वेल्थ चंद्रमा आएगा, मैं आपको एडवांस में बता रहा हूँ, तो एडवांस में आप भी सावधानी रख सकते हैं, कम से कम अपने दिमाग में रख सकते हैं कि आज मुझे फालतू चीज़ों में नहीं उलझना है। और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट शुभ नहीं रहता है। जो कोई भी प्रेम प्रसंगों में, रिलेशनशिप में यहाँ सिर्फ वाद विवाद हो सकता है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है, अपमानित होने की स्थिति आ सकती है, तो क्यों अपमानित होना, आप थोड़ा सा डिस्टेंस रख सकते हैं। सब मिला करके यहाँ पर फिजिकली और मेंटली अपसेट बहुत होता है और सामान चोरी हो जाना, सामान रख करके भूल जाना या सामान खो जाना जैसी स्थितियाँ यहाँ दिखाई देती है। अर्थात ये चंद्रमा यहाँ पर आपको स्ट्रेंथ नहीं देता है, दुखी कर देता है, फाइनेंशियली लॉस भी दे देता है। तो जो बिजनेसमैन है उनको तो और ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता ज़्यादा है, क्योंकि गलतफहमी में नुकसान हो सकता है। आज का लकी कलर है ऑफ वाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है और बहुत शानदार चंद्रमा माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से अधिमित्र तारा का साथ बहुत ज्यादा शुभ है और अष्टक वर्ग में तीस डॉट हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव चंद्रमा है ये। और ऐसी स्थिति में आप यहाँ पर बहुत ज्यादा gain, success, appreciation, achievement, progress ये सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। और स्पेशली प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई भी मैटर्स है वो आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। कोई मीटिंग है, लोन के लिए ट्राई कर रहे हैं, यहाँ पर स्थितियां बहुत अच्छी है। सर्कल के साथ में आप कोई न कोई सहयोग कर रहे हैं या किसी से सहायता मांग रहे हैं, यहाँ पर मिलना बहुत अच्छा रहेगा। अतः सब मिला करके कोई भी क्षेत्र हो, कोई भी एफर्ट हो, कोई भी अप्रोच हो, ये स्थिति आपके लिए पॉजिटिव ही मानी जाएगी। आपका नेम फेम भी बढ़ेगा। पैसा मांगने जाएंगे तब भी नेम फेम बढ़ेगा, क्योंकि आपने किसी की सहायता मांगी है, आपने किसी को ऊपर चढ़ाया है, अपने आप को डाउन किया है। फिर भी यदि वो आदमी समझदार है तो आपकी समझदारी की सराहना करेगा। आज का दिन आपके लिए संतान के साथ में लगाव का है। हेल्थ अच्छी रहेगी, एनर्जी भरपूर रहेगी, फिटनेस भी शानदार रहेगी। और आज के दिन जो भी आप इन्वेस्टमेंट करें या इन्वेस्टमेंट को इनकैश करें, आपके लिए गेन के मौके जबरदस्त रहेंगे, संभावनाएं बहुत ज़्यादा है। आज का लकी कलर है पिंक और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा भी मिक्स रिजल्ट ही देता है, नुकसान नहीं करता है। लेकिन यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने की सलाह मैं कभी नहीं देता, क्योंकि यहाँ पर स्थितियां कंफ्यूजन ज़्यादा देती है। स्पेशली फाइनेंस के मैटर में आपको बहुत ज़्यादा सोच समझ कर ही आगे बढ़ना चाहिए। जहाँ तक संभव हो पैसों का लेन देन नहीं करें तो ज़्यादा बेटर है, और पैसों का लेन देन करेंगे तो फिर सोच समझ करके जो आपको सेफ्टी मेजर्स चाहिए वो सेफ्टी मेजर्स अपनाने के बाद में ही आगे बढ़े। यहाँ पर आपको अनसेटिस्फैक्शन ज़्यादा मिलेगा, फाइनेंशियली अड़चन या ये बोल सकते हैं ऐसे लोगों से मुलाकात हो सकती है जो आपको बॉटल में उतार करके ढक्कन लगा दें, ऐसी स्थिति में फिर पैसा वापस आ नहीं सकता। कोई न कोई चिंता या विवाद की स्थिति, या फिर ये बोल सकते हैं कि सेकंड हाउस का चंद्रमा लालच में, दुर्भावना में, दुराचार की ओर अट्रैक्ट करता है, गलत कामों की ओर अट्रैक्ट करता है और गलत कामों की ओर अट्रैक्ट होने से फायदा तो कभी नहीं मिलता है। क्षणिक फायदा, क्षणिक सुख मिल सकता है, अल्टीमेटली आप डाउन ग्रेड में ही जाएंगे, अपने आप को नीचा ही दिखाएंगे। और आज के दिन विवाद करना, झगड़े टंटे में अपने पैसों का नुकसान करना है, ये ध्यान रखिएगा। इसलिए विवादों में फंसने का ये दिन नहीं है। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बोला, पैसों का लेन देन में बहुत सावधानी रखनी है या अवॉइड करना है, वो स्थिति आपके लिए सबसे ज़्यादा बेटर है। आपको संतान की या जीवन साथी की बीमारी, उनके एटीट्यूड, उनके व्यवहार को लेकर के परेशानियां हो सकती है या आप खुद दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। जो हाउसवाइफ है उनके लिए भी आज का चंद्रमा अच्छा नहीं है। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी आज का चंद्रमा सोच समझ करके दिन को व्यतीत करने का है। जो बिजनेसमैन है वो सोच समझ, क्योंकि अभी फेस्टिवल का टाइम पीरियड है इसलिए काम धंधा तो करना ही है, लेकिन थोड़ा सा अवेयर ज़्यादा रहेंगे। आप हिसाब किताब करें, एक अपने स्टाफ को भी दे दिया पेपर, वो वापस रीचेक कर ले तो गलती होने की संभावना ही नहीं रहेगी या बहुत कम हो जाएगी। तो ये आइडिया है, प्रैक्टिकल आइडिया इस्तेमाल कर सकते हैं। आज का लकी कलर है ऑलिव ग्रीन और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है और ये बहुत अच्छा माना जाता है, शुभ माना जाता है। फर्स्ट हाउस का मतलब ही है आपका त्रिकोण भी है और केंद्र भी है और इस सिचुएशन को सन्मुख चंद्रमा बोला जाता है। और ये फाइनेंशियल गेन के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, कोई भी मीटिंग के लिए, अप्रोच के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। और यहाँ पर आपको सारे सुख सुविधाएं मिलते हैं। First house, sixth house, seventh house और टेंथ हाउस जब भी चंद्रमा होगा आपकी पर्सनल लाइफ भी अच्छी होगी, दाम्पत्य सुख, गृहस्थ सुख, सांसारिक सुख भरपूर मिलने के योग होते हैं। तो यहाँ पर आपको सुख सुविधाएं बहुत मिलेंगी। अच्छा खाना पीना या घर का अच्छा माहौल आपको इनकरेज करेगा। आज के दिन आप फ्रेंड के साथ में अच्छा समय व्यतीत करेंगे और आप खुद भी संपत्ति का सुख भोगेंगे या संपत्ति से संबंधित कोई कामकाज हो जाने से बहुत आप आनंददायक स्थिति में आ सकते हैं, कॉन्फिडेंस आपका बढ़ सकता है। और आज के दिन अच्छा वाहन, सम्मान, कोई न कोई गिफ्ट या ये बोल सकते हैं आप इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, चाहे जेम्स एंड ज्वेलरी में और चाहे कोई न कोई गोल्ड में। इन्वेस्टमेंट करना यहाँ पे बहुत अच्छा माना जाता है और इन्वेस्टमेंट को इनकैश करना यदि लाभ दिखाई देता है तो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, ये समझदारी है। आज का लकी कलर है ऑफ वाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा तो शुभ नहीं माना जाता है। एक्सपेंसेस का अर्थ ही है नेगेटिव।
जो आपकी लाइफ में वो खर्च हो जाने की स्थिति है वो ट्वेल्थ हाउस है। जब आप जन्म लेते हैं तो फर्स्ट हाउस आपको लग्न मिलता है, शरीर मिलता है, स्वभाव मिलता है, और ट्वेल्थ हाउस को डिस्ट्रॉय बोला जाता है, डेथ बोला जाता है, जहां पर वो सर्कल खत्म हो जाता है। आपने पैसा कमाया, खर्च हो गया। आपने हेल्थ कमाई, वो खर्च हो गई। आपने पुण्य कमाया, वो खर्च कर दिया। आपने परिवार का जो नाम था वो खर्च कर दिया, मिट्टी में मिला दिया। ट्वेल्थ हाउस अपमान, अपयश, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, रोग, एक्सीडेंट, मृत्यु का है। ऐसी स्थिति में चंद्रमा को यहाँ पर शुभ कभी नहीं बोला जाता है। ये चंद्रमा डिप्रेसिव थॉट, नेगेटिव मेंटेलिटी, फालतू चीजों में पैसा खर्च करना, दिखावा के लिए पैसा खर्च करना, इधर इधर घूमते रहना, या ये बोल सकते हैं बिना किसी बात के भी व्यक्ति घूमता रहेगा, फ्रेंड सर्कल के पास घूमता रहेगा, या कोई ना कोई थॉट है वो उसे परेशान करेगा तो वो अपना टाइम स्पेंड करेगा। और ऐसे में यदि यात्रा करें तो यात्रा में दुख, असुविधा या लॉस ही दिखाई देता है। राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा व्यक्ति को भयभीत करता है, अंदर से डरा देता है, या कोई चिंता खाते जाती है, कोई चिंता खाई जाती है, उसको डिप्रेस करती है या उसको परेशान करके रख देती है। ऐसी स्थिति में ज़्यादातर लोग नेगेटिव सोच करके परेशान रहते हैं, रातों की नींद उड़ जाती है। और ऐसे में खर्च जो होता है वो चाहे घर की कन्याएं हो, महिलाएं हो या फ्रेंड सर्कल हो, उन पे ज़्यादा होता है, व्यर्थ खर्च होता है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने ऊपर कंट्रोल रख करके ज़्यादा इस चंद्रमा को आप मान सकते हैं, टैकल कर सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। आज का लकी कलर है गोल्डन और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से इलेवंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है। इसको तो सबसे शुभ माना ही जाता है। लाभ के लिए हम सब एफर्ट करते हैं, आप भी उसी के लिए एफर्ट कर रहे हैं और मैं भी आपके साथ में यही एफर्ट कर रहा हूं। तो ऐसी स्थिति में एप्रिसिएशन, गेन, सक्सेस, ये सब कुछ राशि से इलेवंथ हाउस से देखी जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो ये जानकारी के लिए, प्लानिंग के लिए, स्ट्रेटेजी के लिए, मनी कलेक्शन के लिए, या आपका खुद का ही पैसा उधार दिया हुआ है वो वापस पाने के लिए भी ये चंद्रमा योग्य होता है या इस चंद्रमा को सही माना जाता है। आज के दिन फ्रेंड सर्कल या कोई न कोई अतिथि होते हैं उनका आगमन जरूर होता है, कोई न कोई विशेष उद्देश्य के लिए होता है। हेल्थ बहुत अच्छी रहती है और जो भी मेहनत करता है आज के दिन उसकी झोली खाली नहीं रहती है, चाहे वो छोटे से छोटा मजदूर है या बड़े से बड़ा आइकॉन है। यहाँ पर आपकी सोच, आपकी अप्रोच, आपकी मेहनत आपको गेन, सक्सेस देती है या कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट देती है। और ये समय तो फेस्टिवल का है। यदि अविवाहित है तो विवाह संबंध की बातें आज के दिन चल सकती है। यात्रा करना सुखद रहेगा। आपके कॉम्पिटिटर्स, आपके विरोधी आपसे आगे नहीं बढ़ पाएंगे या आपका अहित नहीं कर पाएंगे, आपको परेशान भी नहीं कर पाएंगे। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में प्रोफेशन भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट, ये कॉम्बिनेशन सिक्सटी सेवन परसेंट पॉजिटिव है, थर्टी थ्री परसेंट वीक है। लेकिन फिर भी राशि से टेंथ हाउस का चंद्रमा आपको पॉजिटिविटी देगा, आपके कामकाज में ज़्यादा आपको इंटरेस्ट देगा या आपका अपने कामकाज में और ज़्यादा बेहतरीन ढंग से काम करने का एक प्रकार से इच्छा जागृत हो जाएगी और उससे सक्सेस की स्थिति आ जाएगी। नई नई प्लानिंग बनेगी, नई नई डीलिंग हो सकती है, काम धंधा बहुत अच्छा हो सकता है, व्यस्तता बहुत अच्छी हो सकती है। और स्पेशली जो लोग इंश्योरेंस में, मार्केटिंग में, मेडिकल टीम का हिस्सा है, राजनीति के क्षेत्र में, उनके लिए तो स्थितियां बहुत बेहतरीन है। जन व्यवहार में जनता के बीच में प्रोजेक्ट लॉन्च करना या कोई भी प्रोडक्ट बताना आज के दिन बहुत अच्छा माना जाएगा। और यदि आप टीम लीडर हैं तो आपकी एप्रिसिएशन पक्की है। जो जॉब करते हैं उनके लिए भी स्थितियां बहुत कंफर्टेबल है। जो लोग आध्यात्मिक लोग हैं, पूजा पाठ वाले लोग हैं, उनको आज अनुभूति बहुत शानदार होगी। और जो अपनी प्रॉपर्टी को बेचना चाहते थे, ये प्रॉपर्टी को किराए पर चढ़ाने के लिए ट्राई कर रहे थे, उनके लिए स्थितियां बहुत सुखद है। अर्थात आज के दिन आप जो भी सोच करके बैठे हुए उसके आसपास गतिविधियां आपको मिलने वाली है। और जो बिजनेसमैन है उनके लिए आज का दिन बेहतरीन है। जो संभावना है उन संभावनाओं को यूज करना चाहिए। अर्थात आज के दिन आपको 100% नहीं, 100% से ज़्यादा काम करना है ताकि प्रॉफिट 100% के आसपास हो। आज का लकी कलर है गोल्डन और आज का लकी नंबर है नंबर 8। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वज्र तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव और 50% वीक बना देगा। राशि से नाइन्थ हाउस का चंद्रमा हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि हेल्थ भाव से सिक्स्थ हाउस से ये केंद्र में होता है, फोर्थ हाउस में होता है, सुख भाव में होता है, तो यहाँ पर रोग का सुख वाली स्थिति आ जाती है। तो ऐसी स्थिति में हेल्थ के लिए ये चंद्रमा कभी शुभ नहीं बोला जाता है। मन में अशांति रहती है, हेल्थ प्रॉब्लम होती है, संतान के साथ में आर्ग्यूमेंट होता है और जो लोग जॉब में हैं उनको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आती है, चाहे वो अपने आप को मेंटेन करने में, मैनेज करने में, चाहे आपके एम्प्लॉयर हैं, साथ में काम करने वाले कलीग्स हैं, सीनियर्स हैं, उनके साथ में आर्ग्यूमेंट हो जाएंगे। सारा दिन आपका सोच विचार में व्यर्थ ही खराब हो जाएगा, सोच सोच के परेशान हो जाएंगे और अपमानित यदि हो गए, बहुत बुरी ढंग से आपको डांट दिया सुबह सुबह, तो सारा दिन आपका खराब ही निकलेगा, आपका कंसंट्रेशन नहीं बैठेगा, इंसल्ट फील होगी। और ऐसे में बहुत से लोग जो आवेशी होते हैं, क्रोधी होते हैं, जो हमेशा एक डायलॉग मारते हैं कि हम इस्तीफा जेब में लेकर के घूमते हैं, वो इस्तीफा दे करके आ जाते हैं और बाद में पछताते हैं। मैं ऐसा आपको सलाह कभी नहीं दूंगा, ये टेम्परेरी है, टेम्परेरी ढंग से ही मैनेज करना है। तो मान सम्मान, प्रतिष्ठा, फाइनेंशियली लॉस की स्थिति आ सकती है, लेकिन आपका जो मन है या आपका आज का दिन का जो खर्चा है वो ज़्यादातर दान धर्म पर, आस्था पर ही खर्च होगा। और हेल्थ में स्टमक से संबंधित, पेट से संबंधित, छाती में दर्द, बेचैनी, घबराहट, इसका शिकार हो सकते हैं। और जो लोग वृद्ध हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है।
आज का लकी कलर है स्काई ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें मकर राशि की। मकर राशि के लिए राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है, जो कभी शुभ नहीं माना जाता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 32 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेगा, लेकिन 33% फिर भी नेगेटिविटी को फेस करना पड़ेगा। एट्थ हाउस का मतलब है आवेशी, क्रोध या कोई न कोई ऐसी स्थिति जिससे दुर्घटना की स्थिति हो जाए, चोटिल हो जाए, घायल हो जाए। ऐसा कोई हर किसी के साथ में होना संभव नहीं है, लेकिन जिन लोगों की मकर राशि है उन लोगों को एक्स्ट्रा अवेयर रह करके, एक्स्ट्रा अलर्ट रह करके सावधान हो सकते हैं, नुकसान से बच सकते हैं, क्योंकि एक्सीडेंट का मतलब छोटी सी चोट भी आपको घर पे बैठा सकती है। और इस समय फेस्टिवल टाइम में नए दिन घर पे कौन बैठना चाहेगा। व्यर्थ में ही किसी के साथ में पंगा नहीं लें, हाथापाई नहीं करें, नुकसान आपका ज़्यादा हो जाएगा, वो लोग एक से ज़्यादा हो सकते हैं और उस समय हीरोगिरी कोई काम नहीं आएगी। हेल्थ प्रॉब्लम, भयभीत होने की स्थिति, आकस्मिक विपत्तियां, ये सब आपको परेशान कर सकती है। और घर परिवार में भी, चाहे वो पेरेंट्स के साथ में हो, जीवन साथी के साथ में हो या ससुराल वालों के साथ में हो, कहीं न कहीं संबंधों में कटुता आना स्वाभाविक है। जो ऐसी स्थिति में बदनामी या दुर्दशा होना निश्चित है, उसके आसपास की स्थिति रहेगी। जहां तक संभव हो लॉस से, एक्सीडेंट से, घायल होने से बचने की आवश्यकता है। फूंक फूंक करके कदम रखें। और इस समय जो लोग जहां तक कैश का काम ज़्यादा करते हैं, चाहे वो बैंक में कैशियर की सीट पे हो सकते हैं या ऐसी जगह पे काम हो सकता है जहाँ वॉल्यूम ज़्यादा है, तो आपके अनिश्चितता से या कहीं पर भी घबराहट से, लापरवाही से नुकसान हो सकता है। उस नुकसान से बचने के लिए एक्स्ट्रा अलर्ट रखिए या जब भी नेगेटिव चंद्रमा हो उस पोस्ट पर मत बैठिए। आज का लकी कलर है मैरून और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। राशि से सेवंथ हाउस दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% पॉजिटिव है। ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा खुशी, कोई ना कोई आपको गिफ्ट मिल सकता है, सरप्राइज गिफ्ट मिल सकता है, कोई बेहतरीन इंफॉर्मेशन मिल सकती है, न्यूज़ मिल सकती है, चाहे आपके परिवार में, ससुराल में किसी का सगाई संबंध निश्चित हुआ हो, आपको इन्विटेशन मिला हो, या कोई ना कोई जो लोग जॉब चेंज करने के लिए ट्राई कर रहे थे उनको वो कंफर्मेशन आज ईमेल आ जाए, फ़ोन कॉल आ जाए, इंटरव्यू के लिए फ़ोन कॉल आ सकती है। ऐसा कुछ न कुछ जिसको आप सरप्राइज बोल सकते हैं वो आपकी लाइफ में घटने वाला है और वो सरप्राइज पॉजिटिव होगा, अर्थात नेगेटिव सरप्राइज की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। राशि से सप्तम भाव का चंद्रमा, पूर्ण गृह सुख, सांसारिक सुख, जो भी प्लानिंग है, जो भी डीलिंग है, जो भी ट्रेडिंग है, उससे बेहतरीन फायदा मिलेगा। और आज के दिन घर का एटमॉस्फेयर या फिर ये बोल सकते हैं अपने जीवन साथी के साथ में कोई आप प्लानिंग कर सकते हैं जिससे घर का माहौल बहुत अच्छा बनेगा, शानदार शॉपिंग हो सकती है। जो लोग को सीखना चाहते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत बेहतरीन है, सुख सुविधाओं में वृद्धि आपको मिलेगी। और जो व्यापारी गण हैं, उनके लिए गेन की स्थितियां शानदार है। इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टमेंट को इनकैश करना यहाँ पर बेहतरीन है, शुभ है। तो ऐसी स्थिति में सब मिला करके ये चंद्रमा बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन है। सोच समझ करके यदि काम किया जाए तो आप यहाँ पर एक साथ में कई दिनों का वॉल्यूम पूरा कर सकते हैं। आज का लकी कलर है सिल्वर कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 23 डॉट, ये 67% पॉजिटिव है। सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा नेगेटिविटी से निकलने के लिए, स्ट्रगल से निकलने के लिए, हेल्थ प्रॉब्लम को दूर करने के लिए, जो भी आपके विरोधी हैं, कॉम्पिटिटर्स हैं, उनसे आपको फाइट करने के लिए अच्छी प्लानिंग आज बना सकते हैं। और जिससे मिलने जाना है, चाहे वो लोन के लिए मिलने जाना है, फाइनेंशियल हेल्प के लिए मिलने जाना है, इस दिन का इस्तेमाल करना बहुत शुभ रहता है। कोई भी विवाद है उसके लिए समझौता करना है, समझाइश करनी है, बात करनी है, उसके लिए भी आज का दिन बहुत बेहतरीन है। सब मिला करके आज के दिन जो भी मेहनत करेगा वो व्यक्ति एप्रिसिएशन पाएगा और चाहे कोई एग्जाम हो, चाहे इंटरव्यू हो, कोई डिबेट हो, उसमें आप भाग लेंगे, आप 100% सक्सेसफुल रहेंगे। आपकी कुंडली मैंने नहीं देखी है, मैं राशि की बात कर रहा हूं, इसलिए राशिफल के संदर्भ में ही देखें। आपकी आय के लिए, आप प्रॉपर्टी के लिए, स्पेकुलेशन के लिए, फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए ये चंद्रमा बेहतरीन माना जाता है, स्पेशली इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने के लिए। रोग मुक्ति, कर्ज मुक्ति, विवादों से मुक्ति, शत्रुनाश, इन सब के लिए राशि से सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा हमेशा बेहतरीन माना जाता है। तो चाहे आपको किसी से मिलने जाना है, किसी के विरुद्ध कोई भी एफर्ट करना है, तो भी आज के दिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज का लकी कलर है ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। आप घर में जहां पैसा रखते हैं, चाहे वो कैश बॉक्स हो सकता है, अलमारी हो सकती है, कोई ड्रॉवर हो सकती है, वहां पर ये एक उपाय जरूर करना है। सभी के घरों में पैसा या धन, ज्वेलरी या अन्य कोई भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट भी होंगे, वो रखने के लिए कोई विशेष स्थान तो होता ही है। सामान्य तौर पर ये सभी सामान घर की तिजोरी में या किसी अलमारी में रखे जाते हैं। चाहे वो तिजोरी हो या अलमारी हो, वहाँ के लिए एक विशेष उपाय बताने जा रहा हूँ जिससे आपके घर में संचय बना रहे, जिसे आम भाषा में बरकत बोलते हैं, ताकि कभी भी पैसों की या संसाधनों की कमी नहीं बन पाए। इस छोटे से टिप्स को अपनाने से घर में हमेशा स्टेबिलिटी, स्थिरता, फाइनेंशियल इंप्रूवमेंट आपको बनी रहेगी, अतः धन की कमी नहीं होगी। तो ऐसी स्थिति में जहां तिजोरी में पैसा रखते हैं, वहां इसी वजह से धन की देवी मां लक्ष्मी का भी निवास होता है। इस स्थान को एकदम पवित्र और साफ स्वच्छ रखना चाहिए। इसके अलावा एक सटीक उपाय और है जिससे अपनाने से परिवार के सभी सदस्यों को आर्थिक तंगी से परेशान नहीं होना पड़ेगा। घर की जो तिजोरी होती है, अलमारी होती है, उसके दरवाजे पर माँ लक्ष्मी की अद्भुत और विशेष फोटो लगाएं या चमत्कारिक फोटो लगाएं। फोटो ऐसा हो जिसमें लक्ष्मी देवी बैठी हुई हो, लक्ष्मी जी का चित्र सुंदर हो, परंपरागत हो, साथ ही दो हाथी सूंड उठाए हुए उनके पास में नजर आने चाहिए और उन लक्ष्मी जी के साथ में यदि कुबेर की और साथ ही गणपति महाराज की फोटो भी हो, सरस्वती की फोटो भी हो, ऐसा अगर हो जाए तो और ज़्यादा बेटर है, ताकि वहाँ बुद्धि, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, धन और साथ ही साथ जिसे आप आमतौर पर बुद्धि बल बोलते हैं कि बुद्धि से पैसा कमाया जाए, वैसा पैसा कमाने के लिए सरस्वती जी जिम्मेदार होती है। तो ऐसा फोटो लगाने से आपके घर पर या माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहेगी और पैसों की कभी कमी नहीं देखनी होती है, क्योंकि ये अट्रैक्शन होता है, लक्ष्मी का आकर्षण होता है। और लक्ष्मी आकर्षण के लिए बहुत सी सामग्रियां होती है, बहुत से साधन होते हैं, उपाय होते हैं, जो मैंने आपको बहुत बार बतलाए। और नहीं तो आप कब और कैसे लक्ष्मी करेगी वारे न्यारे, ये मैंने एक बुक लिखी है हर राशि के व्यक्ति के लिए, हर लग्न के व्यक्ति के लिए, वो आप मंगा करके देख सकते हैं। इसके साथ ही साथ यह भी ध्यान रखें कि खुद को किसी भी प्रकार से अधार्मिक कार्यों में या जो कर्म है उनसे दूर ही रखें। जिस कमरे में तिजोरी रखी गई है उस कमरे में हल्का क्रीम रंग यदि पेंट करते हैं तो और अच्छा रहेगा। वास्तु के अनुसार धन के देवता जो कुबेर हैं उनका स्थान उत्तर दिशा में माना जाता है, तो उत्तर दिशा में कुबेर के प्रभाव से धन की सुरक्षा होती है और समृद्धि बनी रहती है। इसका मतलब यही है, हमने अपने नकद धन को उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए, अर्थात जो अलमारी का मुंह है या तिजोरी का मुंह है वो उत्तर दिशा में रहे। जब हम खड़े होंगे तब क्या होगा, हमारा मुंह दक्षिण दिशा में रहेगा और तिजोरी का मुंह उत्तर दिशा में रहेगा। ये एक सिंपल सा लॉजिक है। हर व्यक्ति के लिए नकद धन के लिए अलग या अलग स्थान बनवाना संभव नहीं है, या ये बोल सकते हैं कोई तिजोरी के लिए या कोई भी और इम्पोर्टेंट आप स्थान नहीं बना सकते। तो जहां पर भी पैसा रखने के लिए सुविधा उपलब्ध है या कोई अलमारी उपलब्ध है, वहां पर आप ये उपाय कर सकते हैं। आप अपना रुपया पैसा उत्तर दिशा के कोई भी कमरे में रख सकते हैं और या फिर उस कमरे में जो आपका अपना रूम है उसमें ऐसी व्यवस्था करें कि जो अलमारी हो जिसका मुंह उत्तर दिशा की तरफ हो, उसमें ही कोई ड्रॉवर में या कोई कैबिनेट में आप पैसा रख सकते हैं। तो वहाँ पर सुरक्षा भी होगी और चोरी का भय भी आपको कम रहेगा या नहीं रहेगा। तो आर्थिक स्थिति में सुधार अवश्य दिखाई देता है। कुछ विद्वानों का मानना है कि नकद धन को उत्तर दिशा में रखना चाहिए और रत्न आभूषण आदि दक्षिण दिशा में रखनी चाहिए। इसके पीछे कारण यह है कि नकद धन आदि हल्के होते हैं, इसलिए उन्हें उत्तर दिशा में रखना वृद्धिदायक माना जाता है। लेकिन मेरी नज़र में जो भी आपकी स्ट्रेंथ है, जो भी आपकी वैल्यू है, जो भी आपके वैल्यूबल कागज़ हैं, वो सब के सब एक जगह पे रखें या अलग अलग जगह रखें, लेकिन उनका स्थान भारी जगह पर हो और वो मुंह जो उत्तर दिशा में हो, तो ऐसी स्थिति में आप आसानी से उनको मैनेज भी कर सकते हैं। तो ऑर्नामेंट्स के लिए, रत्नों के लिए, सोने चांदी के लिए आपको हमेशा जो भारी चीज़ होती है, या ये बोल सकते हैं इनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है जब भी उनका वजन बहुत कम रहता है, तो ऐसी जगह पे रखी जाए जो आपकी तिजोरी या अलमारी होती है या फिर बहुत सुरक्षित जगह रहती है, वो श्रेष्ठ रहती है। भारी सामान रखने के लिए दक्षिण दिशा श्रेष्ठ मानी जाती है, इसलिए ही कहा जाता है कि दक्षिण दिशा में आप अलमारी रखें और उसका मुंह उत्तर दिशा में हो तो सबसे ज़्यादा बेटर है। जहां पर भी आप रुपया पैसा रखते हैं वहां पर हमेशा नागकेशर रखनी चाहिए। लाल जो कपड़ा होता है, रेशमी कपड़ा, वो बिछा करके रखना चाहिए, क्योंकि लाल कलर में स्ट्रेंथ है। और आप हमेशा देखिए जब भी गहने की कोई कोई पोटली होती है तो लाल कपड़े में बंधी रहती है। कोई और ज़माने में, पिछले ज़माने में जब भी लोग अपनी जन्म पत्रिका लाते थे वो भी लाल कपड़े में लपेटी हुई रहती थी। आप बही खाते देख लीजिए, वो लाल कपड़े होते हैं या ऊपर आवरण जो होता है, कलर जो होता है वो लाल कलर होता है। तो लाल कलर शुभ माना जाता है। जब आपको कुमकुम का तिलक किया जाता है वो भी लाल है, मेहंदी लगाई जाती है वो भी लाल है। जब कोई भी स्त्री का, कोई भी लड़की का विवाह होता है तो उसके पाँव में जो आला लगाया जाता है वो भी लाल कलर का रहता है। तो कहने का अर्थ यही है कि आप वहां पर लक्ष्मी को आकर्षण भी करें, आकर्षित करने के लिए भी कोई उनको सामान रखें, जैसे कौड़ियां रख सकते हैं, शंख रख सकते हैं, नागकेसर रख सकते हैं, लाल कपड़ा बिछा सकते हैं। कोई मूर्ति जो चांदी की मूर्ति या कुबेर की मूर्ति ले लीजिए, लक्ष्मी की मूर्ति ले लीजिए, गणपति की मूर्ति ले लीजिए, वो हमेशा आपकी तिजोरी में विराजमान रहें। दीपावली को उन मूर्तियों को निकालें, उनकी पूजा करें, वापस उन्हें वहीं पर तिजोरी में रख दें ताकि आपकी स्ट्रेंथ हमेशा बनी रहे। बहुत छोटा सा उपाय और आप आसानी से कर सकते हैं। ये था आज की जानकारी, आज का उपाय सेगमेंट। ये आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाइएगा। आने वाले समय में धनतेरस से लगा करके दीपावली तक मैं आपको जो भी मुहूर्त है वो हर दिन बतलाऊंगा और अलग से एपिसोड में भी बताऊंगा। तो धनतेरस का मुहूर्त आपको कल एक तारीख वाले एपिसोड में दिखाई देगा, विस्तार से बताऊंगा, जिससे आप आसानी से स्क्रीनशॉट की तरह आप खींच भी सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और आप चाहें उसे नोट भी कर सकते हैं। मेरी कामना है कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, महालक्ष्मी माता आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।